ITTEHAD NEWS को देखने से पहले सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, लाइक कीजिए और बेल आइकॉन पर क्लिक कीजिएगा।
अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ITTEHAD NEWS में आप सभी का खैर मकदम है। सबसे पहले ITTEHAD NEWS की जानिब से तमाम मुसलमानों को रमज़ान मुबारक। ऐसा पहली बार हुआ है कि रमज़ान उल मुबारक का महीना बंद मस्जिदों से शुरू हुआ है। तरावीह के लिए मस्जिदों का रुख करना नहीं हुआ इसलिए कि कोरोना आलमी वबा ने रोक रखा है। पिछले दो महीने से लॉकडाउन जारी है। हुकूमत ने इस वबा से बचने के लिए लॉकडाउन का फैसला लिया है। रमज़ान की रौनक एक अजीब एहसास देखा जाता है। सुबह सहरी से लेकर इफ्तार तक की चहल पहल, फिर तरावीह की नमाज मुस्लिम मोहल्लों में ऐसा लगता है जैसे अल्लाह की रहमतें ज़मीन पर नाजिल हो रही हो। बच्चों में खासकर इस माह रमज़ान की खुशी को महसूस किया जाता है। नमाज कुरआन की तिलावत जैसे नियामतों का ख़जाना ही होता है जो रमज़ान में हासिल होता है। बेलगाम शहर में भी रमज़ान उल मुबारक का एहसास महसूस होता रहता है। शुरुआत से ही हम उस देख सकते हैं कि किस कदर गलियों को सजाया जाता है। मुसलमानों का सबसे अज़ीम और मुबारक महीने को दिगर मजाहिब के लोग भी महसूस करते हैं। बाज़ारों में चहल पहल, भीड़, रोशनाई और मुबारकबाद के पोस्टर्स, ख़रीदारी जुमा मस्जिद दरबार गली में मुख्तलिफ खानों की भी दुकानें सजाई जाती। पर यह रमज़ान सुनी सड़कें बंद बाजार के साथ हमारे सामने आया। मुसलमानों को चाहिए कि इसे भी एक मौका ही समझ ले, कुरान को समझने के लिए लॉकडाउन का मुकम्मल फ़ायदा उठाए। वैसे भी दुनिया के पीछे भाग भाग कर हम थक चुके थे। हलाल हराम की तो कोई पहचान ही नहीं थी और हराम हलाल के पहचान किए बगैर पैसा कमाना ही हमारा मकसद बन चुका था। रिश्तेदार अड़ोस पड़ोस में देखने के लिए, उनकी खैरत पूछने के लिए हमारे पास कोई वक्त न था। अचानक ज़िंदगी की गाड़ी रुक गई तो हमें ठहर कर कुछ देर सोचना पड़ा और इधर उधर देखना पड़ा। यह रुकना भी शायद हमारे लिए तकलीफ होने लगी। शायद किसी भी शख्स ने इतना वक्त अपने घर वालों के साथ इससे पहले गुजारा नहीं होगा, पर सच्चाई यह भी है कि पैसे वालों का तो गुजारा वैसे भी होता है, मुश्किल तो गरीब की होती है। बाढ़ आती है तो भी परेशान गरीब ही होता है। इस तरह की कोई बीमारी से लॉकडाउन का फैसला हुकूमत लेती है तो भी इसकी कीमत चुकानी पड़ती है तो बेचारे गरीब को। रमज़ान महीना बरकतों वाला महीना होता है, पर गरीब के लिए लॉकडाउन के मद्देनज़र ज़िंदगी गुजारना ही बड़ा मुश्किल होता है। परेशान तो सभी हैं, पर हमें देखना होगा कि हमसे भी ज़्यादा परेशान लोगों की हम किस तरह मदद कर सकते हैं।
उम्मीद यही की जा सकती है कि जल्द यह लॉकडाउन ख़त्म हो, क्योंकि यह लॉकडाउन ज़्यादातर गरीबों को मारता है। कहा यह भी जा रहा है कि आखिरी अशरे में इंशाअल्लाह बाजार खुल जाएगा, पर दूसरी तरफ बढ़ते पॉजिटिव मरीज भी कई सवाल खड़े कर रहे हैं। आज फिर छः बागेवाड़ी से पॉजिटिव पाए गए तो कल कुर्ची से दो पॉजिटिव पाए गए थे, यानी हालात अभी भी ठीक नहीं है। इंतज़ामिया अपनी कोशिश कर रही है, पर यह इजाफा अच्छी अलामत तो नहीं है। वहीं दूसरी ओर जो कोरोना वायरस आया है उसी चीन से टेस्ट किट भी उसी जगह से मंगाए गए हैं। भारत के पास कोई बेहतर टेस्टिंग किट नहीं है। जिस रफ्तार से टेस्ट किया जाना चाहिए उस रफ्तार से कहीं धीमी रफ्तार से टेस्ट किए जा रहे हैं। पिछले दस दिनों में मरीजों की तादाद दुगनी हो चुकी है। लॉकडाउन में मुकम्मल मईशत ख़त्म हो चुकी है। मरकज़ी हुकूमत पीएम केयर के नाम से चंदा इकट्ठा कर रही है। हज़ारों करोड़ जमा हुए हैं, पर गरीब भूखे पेट ही सो रहा है। गरीबों के घरों तक राशन नहीं पहुंच पा रहा। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन से कोरोना से लड़ने के लिए इमदाद के इंतज़ार में है। कारोबार ठप है। जब अमेरिका कहता है कि लॉकडाउन हमारे लिए बहुत महंगा साबित हो रहा है, अगर अमेरिका को महंगा लग रहा है तो भारत की क्या हालत होगी। प्रधानमंत्री कभी मन की बात, कभी आवाम से खिताब कर कोरोना से लड़ने की बात करते हैं। दुनिया में भारत ने अच्छे तरीके से मुकाबला करने की भी बात हो रही है, पर ज़मीनी सदाकत क्या है? अब जब 10 दिन में मरीजों की तादाद दुगनी होती जा रही है तो किस तरह लड़ा जाएगा इस कोरोना से और उससे भी बढ़कर गरीबी से। चीन ने एंटीबॉडी टेस्टिंग किट इंतहाई घटिया मियार के भेजे हैं, जिसमें तकरीबन इकहत्तर फीसद तक गलत नतीजे देखे जा रहे हैं। वज़ीर सेहत हर्षवर्धन ने तमाम घटिया किट चीन को वापस भेजने की तो बात कही, पर दूसरा विकल्प भी नहीं है। अब जब देश बहुत बड़ी मुसीबत से गुजर रहा है तो कुछ ठोस इकदाम ना सिर्फ कोरोना पर बल्कि रोजगार, मईशत, गुर्बत के चक्की के पाट में पीसती इंसान इंसान की जिंदगी का हल करने पर उठाए। सिर्फ ताली और थाली या फिर मोमबत्तियां जलाने से मसले हल नहीं होते। अगर यही रफ्तार हमारी मईशत, मेडिकल, बेरोजगारी पर रही और कारखानों के बंद ताले नहीं खोले गए और गरीबों के हाथों को अगर काम न मिला, मुल्क में अराजकता आना यकीनी है। ITTEHAD NEWS देखने के लिए शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़। घर में रहिए, महफूज रहिए।